इस खूबसूरत लड़की की शादी 70 साल के एक अमीर आदमी से हुई. सपनों की जिन्दगी जीने के लड़की को हर रात बूड़े आदमी के जोश का सामना करना पड़ता था. और वो इसमें काफी ज्यादा खुश भी है. पर क्या जीवन भर वो खुश रह पाएगी? अगर आप भी ऐसा सोचते हो तो आप काफी ज्यादा भूले हो. अमीर आदमी ने इलिजबित को आलीशान घर का टूर करवाया. घर में हर तरह की सुक सुविधा थी. उसके लिए महंगे महंगे कपड़े. इसके अलावा, स्विमिंग पूल सब कुछ उसका ही था. फिर उसने एक अंधेरा कमरा दिखाया और वादा लिया कि वो कभी भी इस कमरे में ना जाये. एलिजबित ने सिर हिलाया और कभी भी कमरे में प्रवेश ना करने का वादा किया. फिर एलिजबित और बुड़े आदमी ने मुंबती की रोशनी में रात का खाना खाया. उसने बुड़े आदमी को अपनी ओर आकरशित करने के लिए. अपने हाथ में लगी क्रीम को चाटा, लेकिन उसकी रात इतनी भी आसानी से नहीं गुजने वाली थी. सुबह जब एलिजबित उठी तो उसका पूरा बदन दर्द कर रहा था. इसके अलावा बुड़ा आदमी भी वहाँ पर नहीं था. उसने अपनी थकान मिटाने के लिए स्विमिंग पूल में एक डूपकी लगाए. फिर उसने अपने कपड़े पहने और मजे से किताब पढ़ने लगी. लेकिन थोड़ी ही देर बाद वो इसमें भी बोर हो गई. फिर वो उठी और उसने दस हजार डॉलर के गहने और कुछ कपड़े पहने. और अपनी सुन्दरता को आइने में गौर से देखने लगी. पार्ट टू के लिए लाइक और कॉमेंट करें.